सूर्य को आत्मा का कारक ग्रह माना गया है। यह किसी भी जातक की कुंडली में व्यक्ति के मान सम्मान, कार्य क्षेत्र और पिता का कारक भी है। सूर्य ग्रह की अधिपति वाली राशि Singh राशि है। सूर्य मेष राशि में उच्च की अवस्था में और तुला राशि में नीच की अवस्था में होते हैं। सूर्य एक ऐसा ग्रह है जो अगर कुंडली में मजबूत अवस्था में विराजमान होते हैं तो व्यक्ति के लिए यह बहुत बड़ा राजयोग होता है। ऐसे व्यक्तियों को कार्य क्षेत्र में अच्छी तरक्की प्राप्त होती है। व्यक्ति समाज में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा को प्राप्त करता है। व्यक्ति के अंदर अत्यधिक आत्मविश्वास होता है, जिसके कारण वह कार्य क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन करते हुए एक उच्च पद को प्राप्त करता है। किसी भी सरकारी क्षेत्र में उच्च पद पर आसीन होने के लिए कुंडली में सूर्य की स्थिति मजबूत होना बहुत आवश्यक होता है, क्योंकि सूर्य राजकाज का कारक ग्रह माना गया है। दशम भाव में बैठे हुए सूर्य को दिग्बल भी प्राप्त हो जाता है, यानी कि दिशा का बल। अगर किसी भी जातक की कुंडली में दशम भाव में सूर्य उच्च अवस्था में हो या शुभ स्थिति में विराजमान हो तो ऐसा जातक अपने जीवन के बहुत सारे क्षेत्रों में बहुत आगे तक उन्नति करता है। सूर्य एक ऐसा ग्रह है जिसे हम प्रत्यक्ष आंखों से देख सकते हैं। हालांकि अशुभ स्थिति में सूर्य व्यक्ति के अंदर अहंकार में वृद्धि लेकर आता है। कार्य क्षेत्र में कई प्रकार की परेशानियां उस व्यक्ति के लिए जन्म ले लेती हैं। व्यक्ति के मान सम्मान में अशुभ सूर्य कमी लेकर आते हैं। बार बार व्यक्ति को अपमान का सामना करना पड़ता है। तो इसलिए किसी भी जातक की कुंडली में सूर्य ग्रह की मजबूत स्थिति होना अत्यधिक आवश्यक है। तभी व्यक्ति अपने जीवन के सभी क्षेत्रों में उन्नति के साथ साथ अच्छे परिणामों को प्राप्त करता है। अगर जिस जातक की कुंडली में सूर्य अशुभ अवस्था में होते हैं उस जातक को सूर्य से संबंधित उपाय जरूर करने चाहिए, जिसमें नित्य आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना, यह सूर्य की स्थिति को अत्यधिक मजबूत बनाता है। ऐसे जातकों को सूर्य को अर्घ नित्य देना चाहिए। हालांकि सूर्य को अर्घ जो कोई जातक भी देता है, चाहे उसकी कुंडली में सूर्य की शुभ स्थिति हो या अशुभ स्थिति हो, सूर्य को अर्घ देने से व्यक्ति के जीवन में सूर्य के प्रभाव में शुभता प्रदान होती है और वह और अधिक उन्नति करता है। इसके साथ साथ रविवार के दिन लाल चीजों का दान करना, गाय को रविवार के लाल गुड़ खिलाना, यह भी सूर्य की स्थिति को मजबूत करता है। तो जिन जातकों की कुंडली में सूर्य की अशुभता के लक्षण हैं या जातक को पता है कि उसकी कुंडली में सूर्य अशुभ है, तो उस व्यक्ति को अपनी कुंडली को मजबूत करने के लिए सूर्य से संबंधित उपाय जरूर करने चाहिए। अब आने वाले समय में सूर्य शनि की स्वामित्व वाली कुंभ राशि से निकलकर देवगुरु बृहस्पति की स्वामित्व वाली Meen Rashi में प्रवेश करने वाले हैं।
सूर्य का Meen Rashi में प्रवेश पंद्रह March दो हज़ार तेईस को सुबह छह बजकर तेरह मिनट पर होने जा रहा है। सूर्य का Meen Rashi में प्रवेश करना हमारी बारह राशियों के लिए किस प्रकार के परिणाम लेकर आने वाला है, इस विषय पर हम दो वीडियो के माध्यम से चर्चा करने वाले हैं, जिसमें आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे प्रथम की छह राशियों के बारे में, जिसमें मेष, वृष, मिथुन, Kark, Singh, कन्या, इन छह राशियों के बारे में हम आज की वीडियो में चर्चा करेंगे और बाकी बची हुई छह राशियों के बारे में कल की वीडियो में चर्चा करेंगे। तो आप वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहें और जो नए व्यूअर्स चैनल पर हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं और जानते हैं मेष राशि के बारे में। मेष राशि के लिए सूर्य पंचम भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में व्यय, हानि और विदेश के बारहवें भाव पर सूर्य गोचर करने वाले हैं। यहाँ पर बैठे हुए सूर्य की सप्तम दृष्टि आपके रोग, ऋण, रिपु के छठे भाव पर रहेगी। यह गोचर मेष राशि के जातकों को विदेशी भूमि से लाभ करवा सकता है। जो भी जातक मल्टीनेशनल कंपनियों में कार्य कर रहे हैं या विदेश से संबंधित व्यवसाय कर रहे हैं, उन्हें इस समय अवधि में लाभ की प्राप्ति होने वाली है। हालांकि इस समय अवधि में आपके अहंकार के कारण आपके जीवन साथी के साथ आपकी टकराव की स्थिति बन सकती है, जो आपके रिश्तों में दूरियां लेकर आएगी। बच्चों के स्वास्थ्य के प्रति भी इस समय अवधि में आपको ज्यादा सचेत रहने की आवश्यकता होगी, क्योंकि पंचम भाव के स्वामी बारहवें भाव पर विराजमान है, इसलिए बच्चों के स्वास्थ्य से संबंधित समस्या इस समय अवधि में आपको परेशान कर सकती है। यह गोचर आपके आत्मविश्वास में जरूर कमी लेकर आएगा। जो जातक विदेश में पढ़ाई के लिए प्रयासरत थे, उन्हें इस समय अवधि में सफलता प्राप्त हो सकती है। सूर्य की सप्तम दृष्टि आपके रोग, ऋण, रिपु के छठे भाव पर होगी, इसलिए अगर आपका कोई कोर्ट कचहरी से संबंधित मामला चल रहा था तो उसमें आपको निश्चित ही विजय की प्राप्ति होगी। इस समय अवधि में आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति भी सजग रहना होगा, क्योंकि इस समय अवधि में स्वास्थ्य में आपका धन खर्च होने वाला है। यह गोचर आपके ऊर्जा में भी कमी लेकर आएगा। इस समय अवधि में आपके शत्रु आपको नुकसान नहीं पहुंचा पाएंगे। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए प्रतिदिन गायत्री मंत्र का जाप जरूर करें। बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लिए सूर्य चौथे भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में आय, लाभ और इच्छा के एकादश भाव पर सूर्य गोचर करने वाले हैं। यहाँ पर बैठे हुए सूर्य की सप्तम दृष्टि आपके शिक्षा, संतान और रोमांच के पंचम भाव पर रहने वाली है। यह गोचर आपके लिए आर्थिक लाभ की स्थिति लेकर आया है। इस समय अवधि में आपको आर्थिक लाभ जरूर प्राप्त हो सकता है। आपका रुका हुआ धन भी इस समय अवधि में आपको मिलने की उम्मीद बन रही है। रियल एस्टेट क्षेत्र में निवेश करने से आपको लाभ की प्राप्ति होगी। अगर आप कोई घर या वाहन खरीदने के लिए सोच रहे थे तो इस समय अवधि में आपकी वह इच्छा भी पूरी हो सकती है।
आपको अपनी माता का भी भरपूर सहयोग मिलेगा। हालांकि आपको उनके स्वास्थ्य के प्रति जरूर चिंतित रहना पड़ सकता है। आप इस समय अवधि में प्रभावशाली लोगों से व्यावसायिक संबंध बना पाएंगे। छात्र जातकों के लिए सूर्य का यह गोचर लाभकारी परिणाम देने वाला है। जो दंपति जातक संतान प्राप्ति की आस लगाए बैठे थे, उन्हें इस समय अवधि में कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। वहीं सिंगल जातक भी विवाह बंधन में बच सकते हैं। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए नित्य सूर्य को अर्घ जरूर दें। बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लिए सूर्य तीसरे भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में कर्म के दसम भाव पर सूर्य गोचर करेंगे। यहाँ पर बैठे हुए सूर्य की सप्तम दृष्टि माता और सुख के चतुर्थ भाव पर रहने वाली है। सूर्य यहाँ पर बैठकर दिग्बली अवस्था में होंगे, जो आपके लिए काफी लाभकारी रहने वाला है। कार्य क्षेत्र में आपके पदोन्नति के प्रबल योग बनने जा रहे हैं। इस समय अवधि में आपके मान सम्मान में कार्य क्षेत्र में वृद्धि देखने को मिलेगी। वहीं समाज में भी आपकी प्रतिष्ठा ऊंची होने वाली है। आप खुद को साबित करने में भी सफल रहेंगे। जो लोग शिक्षक, प्रोफेसर या किसी सरकारी संगठन से जुड़े हुए हैं, उनके लिए सूर्य का यह गोचर लाभकारी परिणाम देने वाला होगा। आप इस समय अवधि में अपने छोटे भाई बहनों के साथ मिलकर किसी व्यवसाय को शुरू करने की योजना बना सकते हैं। पेशेवर जीवन में इस समय अवधि में आपको लाभ मिलने वाला है। जो जातक प्रॉपर्टी डीलिंग का कार्य कर रहे हैं, उन्हें कोई बड़ा लाभ इस समय अवधि में हो सकता है। अगर व्यक्तिगत जीवन की बात करें तो आपके अपने माता के साथ संबंध खराब हो सकते हैं या उनके स्वास्थ्य पर इस गोचर का बुरा प्रभाव पड़ सकता है। वहीं घर का माहौल भी इस समय अवधि में शांतिपूर्ण नहीं रह पाएगा। आपसी विवाद परिवार के सदस्यों के बीच जन्म ले सकते हैं। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए ओम सूर्याय नमः मंत्र का प्रतिदिन एक सौ आठ बार जाप करें। बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए सूर्य दूसरे भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में भाग्य और पिता के नवम भाव पर सूर्य गोचर करने वाले हैं। यहाँ पर बैठे हुए सूर्य की दृष्टि आपके छोटे भाई बहन पराक्रम और संचार के तृतीय भाव पर रहेगी। यह गोचर आपको आध्यात्म की ओर रुख करवाने वाला है, यानी कि आपका झुकाव इस समय अवधि में आध्यात्मिक कार्यों में होगा। हो सकता है आप किसी तीर्थ यात्रा की योजना भी बना सकते हैं। सूर्य के गोचर की अवधि में आपको अपने पिता का भरपूर सहयोग प्राप्त होगा। हालांकि कुछ वैचारिक मतभेद उनके और आपके बीच जरूर रह सकते हैं। इस गोचर की अवधि में आपको अपने पिता के स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देना होगा। पेशेवर जीवन के लिए सूर्य का यह गोचर बहुत उत्तम साबित होगा। अगर पेशेवर जीवन में किसी प्रकार की समस्याएं अभी तक चली आ रही थी तो उन समस्याओं से आपको मुक्ति मिलने वाली है। यह गोचर आपके संचार और पराक्रम को बढ़ाने वाला होगा, जिसके कारण आप अपने सभी क्षेत्रों में अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। कार्यस्थल पर आपके शत्रुओं का भी विनाश होने वाला है। आप अपने प्रतिद्वंदियों को कड़ी प्रतिस्पर्धा इस समय अवधि में देंगे। पेशेवर रूप से यह अवधि आपके लिए अनुकूल साबित होने वाली है। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए नित्य आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ जरूर करें। बात करते हैं Singh राशि की। Singh राशि के लिए सूर्य लग्न भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में अनिश्चितताओं और आयु के अष्टम भाव पर सूर्य गोचर करने वाले हैं। यहाँ पर बैठे हुए सूर्य की सप्तम दृष्टि आपके वाणी और कुटुंब के द्वितीय भाव पर रहेगी। यह गोचर आपको मिले जुले परिणाम देंगे। हालांकि स्वास्थ्य के लिहाज से इस समय अवधि में अपने स्वास्थ्य पर आपको विशेष रूप से ध्यान देने की आवश्यकता होगी। आपको आंखों से संबंधित समस्या, दिल से जुड़ी हुई कोई बीमारी या हड्डियों से संबंधित समस्या आपको परेशान कर सकती है। इसे आप बिल्कुल भी नजरअंदाज ना करें, अन्यथा बाद में आप बहुत परेशान हो सकते हैं। अगर आप रिसर्च फील्ड में कार्य कर रहे हैं या इस क्षेत्र की पढ़ाई कर रहे हैं या तो आप पी एच डी कर रहे हैं तो आपके लिए यह गोचर बहुत लाभकारी परिणाम देने वाला होगा। वहीं ज्योतिष के विद्यार्थियों के लिए यह गोचर लाभकारी सिद्ध होने वाला है। सूर्य का यह गोचर ससुराल पक्ष की ओर से भी आपके लिए कोई समस्याएं पैदा कर सकता है। हालांकि सूर्य के द्वितीय भाव पर दृष्टि होने के कारण इस समय अवधि में आपकी वाणी बहुत प्रभावशाली रहेगी और आर्थिक रूप से भी सूर्य का यह गोचर आपको मजबूत बनाने वाला है। आप धन संचय करने में इस समय अवधि में कामयाब नजर आ रहे हैं। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए रविवार के दिन लाल चीजों का दान जरूर करें। बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लिए सूर्य बारहवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में दाम्पत्य जीवन और व्यवसाय में साझेदारी के सप्तम भाव पर सूर्य गोचर करने वाले हैं। यहाँ पर बैठे हुए सूर्य की सप्तम दृष्टि आपके लग्न भाव पर रहेगी, जिसके कारण सूर्य आपके अहंकार में वृद्धि लेकर आ सकते हैं। हालांकि इस समय अवधि में आप ऊर्जावान भी नजर आएंगे, लेकिन दाम्पत्य जीवन में विवाद की स्थितियां इस समय अवधि में जन्म ले सकती है। वहीं जीवन साथी के स्वास्थ्य पर इस गोचर का बुरा प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि सूर्य बारहवें भाव के स्वामी होकर आपके सप्तम भाव पर गोचर करने वाले हैं, जिसके कारण आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य में कुछ खराबियां इस समय अवधि में देखने को मिल सकती हैं। अगर आप साझेदारी में व्यवसाय करते हैं तो आपका अपने साझेदार के साथ अहंकार के कारण कुछ उलझने बढ़ सकती हैं। इस समय अवधि के दौरान आपको बी पी या माइग्रेन जैसी समस्या भी हो सकती है, इसलिए स्वयं के स्वास्थ्य पर भी आपको ध्यान देने की आवश्यकता होगी। Meen Rashi पर सूर्य के गोचर के कारण आपको विदेश की यात्रा करनी पड़ सकती है या कहीं दूर स्थानों की यात्रा भी इस समय अवधि में आपको करनी पड़ सकती है। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए रविवार के दिन गाय को गुड़ जरूर खिलाएं।
तो यह था सूर्य का Meen Rashi में होने वाला गोचर, जिससे हमारी प्रथम की छह राशियां इस प्रकार प्रभावित होंगी। उम्मीद करता हूं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। जो भी दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।